Hello everyone, welcome to Suman kitchen. आज बनाएंगे आलू कसूरी मेथी की सब्जी जो दो मिनट में कम मसालों से बनकर झटपट तैयार हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। गैस ऑन करके कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद दो पिंच हींग डालेंगे और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से तड़कने देंगे तेल के अंदर और डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। और इन सब चीज़ों को हम चला लेते हैं कुछ सेकंड के लिए। तो यहाँ पे जीरा का कलर चेंज होने लग गया है, मिर्च भी अच्छे से भुनने लग गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे kasoori methi। यहाँ पे चार चम्मच हमने kasoori methi लिया है, घर का बना हुआ। इसे हाथों में लेंगे और अच्छे से मसल कर इसे ये देखिए बारीक कर लेंगे और इसे तेल के अंदर डाल देंगे। बचे हुए kasoori methi को इसी तरीके से हम हाथों से क्रश करके तेल के अंदर डाल देना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो हमने रखा है ताकि kasoori methi तेल में जले नहीं। कुछ सेकेंड के लिए इसे भून लेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे हम आलू। तो यहाँ पे चार बड़े साइज़ के आलू को हमने बॉईल करके कट करके ले लिया है। तो ये आलू उबला हुआ है तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा सब्ज़ी बनने में। तो इस तरीके के पीसेज में हमने इसे कट कर लिया है और इसे हम डाल देंगे कढ़ाई में और दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे आलू को भूनेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो इस तरीके से दो मिनट के लिए आलू को अच्छे से हमने भून लिया है। तो तो आप डालेंगे इसमें मसाले, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर। जितना तीखा आपको पसंद है उस हिसाब से इसमें रेड चिली पाउडर डालें। तो यहाँ पे दो पिंच के करीब हमने डाला है, यानी कि वही एक चौथाई चम्मच। और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे, यानी कि छोटी चम्मच से आधी चम्मच हमने नमक डाला है। अब इन मसालों को लो फ्लेम पे हम भूनेंगे तीन से चार मिनट तक। आलू तो बॉयल हुआ है, इसमें पकाने की ज़रूरत ही नहीं है, सिर्फ यहाँ पे मसालों को ही पकाना है। तो मसालों के साथ साथ आलू भी बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा और उससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो इसी तरीके से चलाते हुए हमें तीन से चार मिनट तक पका लेना है। आप चाहें तो इसे कवर करके भी पका सकते हैं। और आपके आलू यदि लग रहे हैं तो दो चम्मच के करीब इसमें पानी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी है।
आलू यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कढ़ाई में। तो लो फ्लेम पे हमने तीन से चार मिनट के लिए चलाते हुए मसालों को अच्छे से पका लिया है और आलू भी यहाँ पे क्रिस्पी दिखने लग गए हैं। तो एक मिनट के लिए और पका लेते हैं। तो ये देखिए, तेल बिल्कुल अलग हो चुका है सब्ज़ी से, मसाले बहुत अच्छे से पक चुके हैं और ये सर्व करने के लिए सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और गर्मा गर्म पराठे, पूड़ी या चावल दाल के साथ इसे सर्व कर सकते हैं या टिफ़िन में, लंच बॉक्स में या सफ़र के लिए सब्ज़ी झटपट से दो मिनट में आप बना सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो एक बार इसे ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।